चैन मेरे प्यारे देशवासियों मैं हूँ आपका दोस्त रिटार्ड मरीन कमांडो 2611 मुंबाइ टैरिस्ट अटेक वारियर त्री टाइम आइन मैन फिनिशर सौर्य चक्रावाडी प्रवीन कुमार तेवतिया दोस्तो जो हमारी ओलंपिक टीम गई थी टोकियो वह वापिस आ गई है और बहुत सारे मैडल हमारे लिए लेकर आई है वो टोटल मैडल की संख्या आपको जानकर हैरानी होगी वो है टोटल नंबर दोस्तो साथ तो मैंने बोला था पहले ही कि भाईया आपसे यह ना हो पाएगा आपके बसका काम नहीं है आप कितनी भी बड़ी टीम लेके चले जो आपसे ना हो पाएगा आप जपान चाइना और यूएस को तो छोड़ दो उनके साथ कॉम्पिटिटर बनने की ज़रत नहीं है क्योंकि मुझे पता है कि आप हमेशा टेली में जादा उपर नहीं आओगे क्योंकि इसके पीछे के छोटा सा कारण मैं बताऊंगा कि जिस देश में सोनु मेरी डार्लिंग सुनने वालों की संक्या जाद हो और प्रैक्टिस करने वालों की संक्या सिर्फ त तो आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इस देश में ओलम्पिक की मैडल आएंगे और आप खुद देखिए ना कि आप अपने आसपास में देखिए कितने बचे आज सोनु मेरी डार्लिंग पे यूट्यूब पे लगे हुए हैं और कोई डांस कर रहा है कोई गाना गा र रहा है उस देश में कैसे आप आसा कर सकते हैं कि इस देश में ओलम्पिक के मैडल आएंगे इस देश में एकलीट जन्म लेंगे इस देश में जन्म ले रहे हैं दोस्तों सोनु मेरी डार्लिंग एडल्ट सौंग गाने वाले बच्चे और उनको फूल मालाएं पहनाई जा जा रही है उनको इतना importance दिया जा रहा है किसके द्वारा मेडिया के द्वारा और वहां की पर्डिकुलर government के द्वारा बॉलीवुड के द्वारा उनको सम्मानित किया जा रहा है, उनको बुला के स्टेज पे उनसे वही सोनू मेरी डार्लिंग अवाय जा रहा है, तो आप इस देश का बविश्य को देख सकते हैं, इस देश का बविश्य कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं है, क्योंकि यहाँ पर छोटे बच्चे एडल्ट सौंग आते हैं, यहाँ पर छोटे बच्चे छोटे-छोटे कपड़े पहन कर डांस करते हैं, मुझे नहीं लगता कि इस देश का बविश्य कुछ ज़्यादा अच्छा है, वेल्कम टू न्यू इंडिया, वेल्कम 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 हम एक नई इरा की तरफ जा रहे हैं दोस्तों, और उसको हम को सेलिब्रेट करना चाहिए, हम एथलीट नहीं बनना चाहते हैं, हम चीप कंटेंट के साथ में जीना चाहते हैं, तो आप खुद देखिये आसपास में, अपने बच्चों को देखिये वो क्या कर रहे हैं, क्या उनके अंदर वो जज़बा है कि देश के लिए मैडल ना है, क्या उनके अंदर वो ज़जबा है कि वो देश की सम्मानित जगह तक अपना सफरते करें, क्या उनके अंदर वो जजबा है कि वो IES IPS बने है क्या उनके अंदर जजबा है क्या उनके अंदर जजबा है क्या उनके अंदर वो जजबा है कि वो देश की सेवा करें क्या उनके अंदर वो जजबा है कि वो एक टॉप बिजिसमेन बने क्या उनके अंदर वो जजबा है कि व पुमानित करने वाले लोगों को दिखाया जा रहा है, तो उनके अंदर कहां से आएगा जजबा, और कहां से आएगी ये उनके अंदर प्रेड़ना, हमारे प्रेड़ना के स्रोत कौन है, हमारे प्रेड़ना के स्रोत ऐसे ही बच्चे बनते जा रहे हैं, जो डांस करते हैं, आ इन बच्चों को वहां के सी एं माला पहनाते हैं और इसको कहते कि तुम्हारा भविष्य उज्वल ऐ जिसको सारै गामा की सथा संगीत सवर्वा को फटと वह चैनल जयसे बच्चों को प्रेढ़ना का सुल्ट मानते हैं एक भाविष्य को कुछ सही देशा की तरफ जाता है जय हिंद जय भारत आप देख रहेते मेरा यूट्यूब चैनल मार्कोज प्रवीन तेवतिया लाइक सब्सक्राइब शेयर करें न करें लेकिन ये बात जरूर याद रखें कि आपका भविश्य कहां है